Hello guys, welcome back to my YouTube channel Trading with Priyanka kashyap। अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, क्योंकि मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने आपको मॉर्निंग में सभी इंडेक्सेस के इंपॉर्टेंट लेवल हमने आपको यहाँ सेंड कर दिए थे और उसी उन्हीं लेवल्स के बेसिस पर मैंने अपने यहाँ पर एक कॉल पोजीशन आपको दी थी थ्री सिक्सटी पर, जिसने काफ़ी ज़्यादा हाई यहाँ पर लगाया है। और finnifty में भी हमने हम आपको सुबह मॉर्निंग में ही यहाँ पर एक बता दी थी कि इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस लाइन अगर ये ब्रेक हुई तो देन आपका अपसाइड यहाँ पर मूव आएगा। और इसके ब्रेक होने के बाद मार्केट में हमारा यहाँ पर 250 पॉइंट का मूव था। और ये जो कॉल पोजीशन हमने दी थी, आप देख सकते हैं कि इसने यहाँ पर कितना ज़्यादा हमारा हाई बाद में लगाया है। और bank nifty में भी हमने आपको इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन यहाँ पर सेंड कर दी थी कि मार्केट में अगर ये ट्रेंड लाइन हमारी ब्रेक हुई तो देन आपका अपसाइड मूव आएगा। और इसके बाद भी हमारा जब इसके अपसाइड होल्ड हो गई थी देन यहाँ पर bank nifty में भी काफ़ी ज़्यादा हमारा मूव आया था। और सेंसेक्स में भी हमने आपको तिहत्तर दो सौ का जो टारगेट हमने आपको लास्ट वीडियो में दिया था वो टारगेट आज हमारा यहाँ पर अचीव हुआ था। finnifty में भी हमने आपको बताया था कि जो लास्ट वीडियो हमारी finnifty की थी उसमें हमने आपको बताया कि डाउन ट्रेंड हमारे मार्केट चल रही है, जिस दिन इस डाउन ट्रेंड का ब्रेक हुआ देन मार्केट में अपसाइड मूव आएगा। और आप देख सकते हैं डाउन ट्रेंड था, ये ब्रेक हो चुका था और इसके ब्रेक होने के बाद मार्केट ने कितना अच्छा मूव आज हमें यहाँ पर देखने को मिला है। देन आप यहाँ बात करें तो हमने आपको बता दिया था कि finnifty में हमारा शूटिंग स्टार candlestick pattern बना है, बट इसका हाई ब्रेक हुआ तो देन अपसाइड यहाँ पर मूव आएगा। आप देख सकते हैं कि इसका हाई ब्रेक होने के बाद यहाँ से हमारा काफ़ी अच्छा मूव आया था। और bank nifty में भी जब ट्रेंड लाइन का ब्रेक हुआ तो 200 पॉइंट हमारी अप थी, इसके बाद भी ये काफ़ी ज़्यादा हमारी अप थी। तो यानी जो कुछ भी मार्केट आवर्स के दौरान बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट यहाँ पर कर देते हैं। तो आप भी हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Guys welcome back to my YouTube channel Trading with Priyanka kashyap। तो चलिए फिर अब शुरुआत करते हैं अपनी वीडियो की और देखते हैं कि आप यहाँ पर कल को finnifty में कैसे ट्रेड करके चलेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इस डेली टाइम फ्रेम के चार्ट की। इस डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट पे मैंने आपके लिए कुछ जोन्स यहाँ पर ड्रॉ किए हैं, जिनको हम स्विंग्स अपना बोलते हैं। तो आप इन स्विंग्स को अपने यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप इस स्विंग की बात करें, इन दोनों स्विंग्स की बात करें तो आप देख सकते हैं कि मार्केट इसके बीच में कंसोलिडेट थी और जब इसका ब्रेक हुआ तो अब मार्केट काफ़ी टाइम से इस स्विंग के बीच में यहाँ पर कंसोलिडेट है। तो अगर इसका ब्रेक हुआ तो मार्केट इस स्विंग के बीच में यहाँ पर कंसोलिडेट हो सकती है, क्योंकि इस जो ये अपसाइड का आपको ये स्विंग नज़र आ रहा है, यानी ये जोन आपको जो रेक्टेंगल पैटर्न आपको नज़र आ रहा है, जब इस रेक्टेंगल पैटर्न का ब्रेक हुआ तो देन मार्केट ने इस यहाँ पर हमारा काफ़ी टाइम तक ट्रेड कर रही है। आप देख भी सकते हैं कि पूरा यहाँ पर जैन, फेब और मार्च पूरा यहाँ पर हमारा हो चुका है, मार्च तो अभी स्टार्ट ही हुआ है।
बट यहाँ पर दो महीने हो चुके हैं कि मार्केट ने इसी जोन के बीच में यहाँ पर ट्रेड करते हुए। तो अब अगर ये जोन हमारा यहाँ से ब्रेक हो जाता है तो then आपको यहाँ पर अपसाइड मूव नज़र आएगा और यहाँ पर मार्केट फिर हमारी ट्रेड करेगी और जब इसका यहाँ पर ब्रेकआउट देगी देन आपका यहाँ से फिर न्यू हाई हमारे fin nifty में आपको लगते हुए नजर आएंगे। तो इस तरीके के जो बड़े टाइम फ्रेम के स्विंग्स होते हैं वो आप अपने चार्ट पर ड्रॉ कर लेना ताकि आपको यहाँ पर ट्रेड करने में आसानी मिले, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हमारे रेजिस्टेंस और सपोर्ट होते हैं। जब भी ये ब्रेक होते हैं तो मार्केट में एक अच्छा मूव हमें वन साइडेड मूव यहाँ पर देखने को मिलता है। तो अगर आप इस डेली टाइम फ्रेम की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ये हैकाके हमारा पैटर्न बना था तो यहाँ से हमारी मार्केट में एक बाइंग आई है और अगेन इसी हैकाके पैटर्न को अगेन मार्केट ने रीटेस्ट किया है। आप खुद देख सकते हैं कि जो ट्वेंटी थाउजेंड टू फिफ्टी का हमारा लेवल था ये वाला मार्केट ने इसका ब्रेक किया, देन इसको यहाँ पर रीटेस्ट किया क्योंकि इंपॉर्टेंट था, क्योंकि one two three four five five days से मार्केट इसके बीच में यहाँ पर ट्रेड कर रही थी। तो जब इसका ब्रेक हुआ तो अपसाइड मूव दिया, अगेन इसको रीटेस्ट किया, तो अब ये हमारी यहाँ से बाइंग है। तो जब इसका यहाँ से ब्रेक होगा तो अगेन मार्केट इस ट्वेंटी वन थाउजेंड के लेवल को रिटेस्ट करेगी और फिर मार्केट यहाँ से अपसाइड हमारा मूव देगी। तो यानी वो एक डिप यहाँ पर ज़रूर देती है जब मार्केट यहाँ पर अपने इंपॉर्टेंट किसी लेवल को यहाँ से ब्रेक करती है अगेन एंट्री लेने के लिए। तो monday को आपको यहाँ पर यानी कल को आपको कैसे ट्रेड लेकर चलना है कि अगर ये ट्वेंटी वन थाउजेंड के लेवल को ब्रेक कर देती है तो देन आपको यहाँ से अपसाइड यहाँ पर मूव नज़र आएगा और आपके लिए जो फर्स्ट टारगेट हमारा यहाँ पर निकल कर आएगा वो ट्वेंटी वन थाउजेंड टू फिफ्टी का आपको यहाँ से डायरेक्ट हाई लगता हुआ यहाँ पर नज़र आ सकता है। और अगर यहाँ से ये लेवल ब्रेक नहीं हुआ, अगर ट्वेंटी वन थाउजेंड से ही अगर हमारा कोई बेरिश पैटर्न हमारा बन जाता है तो देन अगेन मार्केट में आपको फिर से यहीं से सेलिंग नज़र आएगी। जब तक इस रेंज का ब्रेक नहीं होता है तब तक आपको यहाँ से सेल साइड ही अपनी पोजीशन को आप बनाकर यहाँ पर चलेंगे। जब इसका ब्रेक होगा ट्वेंटी वन थाउजेंड का देन ही आपको एक अपसाइड मूव यहाँ पर नज़र आएगा। अगर इसके वीकली टाइम फ्रेम की बात करें तो आप देख सकते हैं कि मार्केट में डाउन साइड से हमें यहाँ पर एक बाइंग यहाँ पर नजर आई है, क्योंकि ये हैमर पैटर्न हमारा यहाँ पर बना था तो ये हैमर पैटर्न हमारा अपसाइड यहाँ पर होल्ड भी हो चुकी है हमारी कैंडलें, और देन इसका ब्रेक होने पर आपको अपसाइड ही मूव नजर आएगा और जो फर्स्ट टारगेट हमारा निकल कर आएगा वो ट्वेंटी वन थाउजेंड यहाँ पर सिक्स हंड्रेड ही निकल कर आएगा। तो ये जोन है कुछ हमारे सप्लाई और डिमांड जोन, इनको आप अपने चार्ट पर ड्रॉ कर लीजिएगा। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट हमारे क्या निकल कर आ रहे हैं। तो हमारे लिए जो यहाँ पर कल कोई इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल कर आएंगे वो twenty one thousand one fourteen का हमारा निकल कर आएगा, देन ट्वेंटी वन थाउजेंड यहाँ पर नाइन्टी सेवन का रहेगा, देन ट्वेंटी वन थाउजेंड यहाँ पर टू हंड्रेड का रहेगा, उसके बाद ट्वेंटी वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हमारे यहाँ पर रेजिस्टेंस निकल कर आएंगे।
अगर अपने सपोर्ट की बात करें तो वो रहेगा twenty thousand eight hundred forty two का, then twenty thousand eight hundred seventeen का, then twenty thousand seven hundred thirty six का, then twenty thousand seven hundred sixty three का और then twenty thousand six hundred का। ये आपके लिए हमारे इंपॉर्टेंट यहाँ पर सपोर्ट निकल कर आएंगे। और जब हमारा ये लेवल ब्रेक हो जाएगा, कौन सा ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का, ये अब आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पर सपोर्ट रहेगा। और जो ये ट्वेंटी वन थाउजेंड का लेवल हमने आपको बोला, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा। अब जब मार्केट इस रेंज का अगर अपसाइड ब्रेक करेगी तो देन आप यहाँ से अपनी डेफिनेटली सी साइड पोजीशन बनाकर चल सकते हैं। लेकिन अभी इन लेवल्स पर हमारे जो कॉल राइटर है वो सबसे ज़्यादा है, लेकिन साइकोलॉजी लेवल की बात करें तो ट्वेंटी वन थाउजेंड पर हमारी कॉल राइटिंग सबसे ज़्यादा हुई होगी। तो अगर इसका ब्रेक हमारा अच्छे से हो जाता है, अप साइड होल्ड आ जाता है, तो देन आपको यहाँ पर मार्केट में फिर अप साइड ही मूव यहाँ पर नजर आएगा और जो फिर टारगेट है वो हमारा ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ही रहेगा। लेकिन जब तक ये इस लेवल के डाउन साइड है तो देन आप यहाँ अपनी पी साइड ही आप यहाँ पर अपनी पोजीशन को बनाकर चलेंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.